हेलो गाईज आप लोगा स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल टॉपरस इंट पर ते एक बड़ी ब्रेकिंग निकल कर आई है जैसा कि मैंने मौर्णिंग में यह आपसे बताया था कि यूपी ट्रेट पर जो है कोर्ट में एक जो है केस डाला गया है एक याचिका जैसा कि आपको पता कि कोई ना कोई भरती जब होती है यूपी में होती कहीं भी होती है तो सरकार जो है उसमें कुछ ना कुछ पॉइंट ऐसी छोड़ देती है कि मजबूरी में ही वो भरती जो है कोट जाती है चाहे आप जूनियर भरती देख लिजिए 50% मामला सहायक प् आद में फस्ता देती ही लेकिन तब तक साल दूई साल जो है वो लेट हो जाता है वहीं पर हम लोग देखें अगर आप सभी को पता हो पूरे भारत भर में जो है एनायोस से बच्चों को डेलड कर वाया गया था वो एनायोस से डेलड जो कहीं ना कहीं प्राइबेट के मामले में सब कुछ होता है NCTE जो भी होता है उसको जारी करता है उन्होंने बता दिया कि इन बच्चे ये जो है NGDonT करने वाले जो भी बच्चे हैं वो सबी सब जगापर valid है जैसे कि UndG Girard जो है valid होता है उसके बाद भी UP TED का जब notification आया तो वहाँ पर कहीं पर भी इन बच्चों को option नहीं दिया गया कि N.I.O.S. वाले बच्चे भरेंगे कि नहीं भरेंगे साथी साथ मैं आपको बता दूँ कि जब junior की भरती आई थी वहाँ पर भी N.I.O.S. से डियलेड करने वाले बच्चों को वैलिड किया गया था हाई कोर्ट के द्वारा मानेनिये उच्चनियाले लख्रों ने जो है इनको रहत दी थी कि आप लोग जो है added junior में भरें लेकिन फिर जब यूपी टेट का फामा तो फिर इन बच्चों को जो है ऐसा सरकार ने किया या ऐसा PNP ने किया कि इन लोगों को फिर से कोट जाना पड़ा मैंने morning में ही आप से कहा था कि कोई कुछ भी कर ले ये बच्चे जो है कभी भी बाहर नहीं होंगे क्योंकि NCT ने जब इनको valid कर दिया है तो ये लोग बिल्कुल valid होंगे और वही हुआ आज के case में आज के case की जो है पहली सुनवाई थी इनकी और पहली सुनवाई में एक बड़ी जीत इन बच्चों की हुई है और वो जीत ये होई कि ये लोग भी अब जो है UP TET में जो है आवेदन करेंगे अंतरिम राहत जो है इन बच्चों को दे दी गई है और कहा गया जैसे कि आपको पता है कि 12 दिनों की जो है छुटी होने वाली है कल से हाई कोट में तो ये कहा गया कि आप लोग जो है फार्म को डालिए आप लोग की सुनवाई बाद में होगी क्योंकि जाहिर सी बात है सरकार भी जानती है सरी हाई कोट भी जानती है कि इन लोग का कोर्स वैलिड है क्यों बैलिड है क्योंकि NCT ने लेटर दिया है साथ ही साथ कई सारे स्टेट की हाई कोट ने इसको वैलिड किया जैसे कि ये बहार हो गया और भी बहुत सारे हाई कोट उन्होंने वैलिड किया है तो जो है जजज साहब ने भी देखा और कहा कि हाँ भाई चलो सब कुछ ठीक ठाक है कोई रिक्कत वाली बात इसमें है नहीं तो उन्होंने अंतरी मादेश दे दिया कि आप लोग फॉर्म को भरिये बाकी जब आगे डेट लगेगी तब की तब हम लोग यहाँ पर साम तक इसका आडर आजाएगा और जैसे ही आडर आएगा आपको वीडियो के मादन से बताया जाएगा कि आडर में क्या-क्या चीज़ें लिखी है कैसी कैसी चीज़ें लिखी है अभी के लिए इतनी जानकारी मिली है कि यह नाव से डेलेट करने वाले चात्रों को जो है म यहीं न कहिंहें सरकार को इनको सामिल करना ही पड़ेगा आज नहीं करोगे कल करोगे क्योंकि यह सभी लोग जब NCT ने इनको माना है और NCET इनको एंटरी करा हैं तो तुम उनके विरोद नहीं जा सकते सकते हो